Hi friends, welcome back to my channel Sahiba creativity. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये न्यू डिज़ाइन का फ्लावर का वीडियो शेयर कर रही हूँ, जिसे मैंने वाइट कलर में बनाकर तैयार किया है। इसको बनाना बहुत ही ईजी है, कम वक्त में बनकर तैयार होता है। इसको बनाकर जब आप लोग बेबी ड्रेस वगैरह, फ्रॉक वगैरह बनाते हैं, उसमें अटैच कर सकते हैं, थालपोश वगैरह में अटैच कर सकते हैं। जैसे मैंने देखिए यहाँ पर बेबी ड्रेस बनाया है। ये वाला ड्रेस मैंने छः महीने न्यू बॉर्न बेबी से लेकर छः महीने की बेबी तक का बनाकर कंप्लीट किया है। इसकी ऊपर की तरफ मैं ऐसे ये वाला फ्लावर अटैच करूँगी और अभी जो मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ वो मैं कैप के लिए बनाऊँगी। कैप के ऊपर में भी देखिए इस तरीके से फ्लावर को अटैच कर दूँगी, तो फ्लावर की वजह से इसका खूबसूरती और भी बढ़ जाता है। जैसे मैंने ये बॉर्डर बनाया है फ्रॉक में, कैप में, वैसे ही मैंने ये वाला फ्लावर भी बनाया है। कैप भी पूरा रेडी है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से कैप का डिज़ाइन बनाया है। अगर आप लोग इसका वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस वीडियो के लास्ट स्क्रीन में दे दूंगी, वहां से आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए फ्लावर बनाते हैं। यहाँ पर मैंने देखिए दस नंबर का क्रोशिया का यूज़ किया है और वाइट कलर के ऊन से फोर प्लाई का ऊन है, मैं आप लोगों को बता रही हूँ। कलर आप लोग कोई भी अपने हिसाब से रख सकते हैं। सबसे पहले देखिए इस तरीके से नॉट लगाने के बाद चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। पाँच बार चेन बनाने के बाद लास्ट वाले चेन में डालकर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ पर ये राउंड सर्कल बन चुका है। फिर तीन चेन बनाकर इस राउंड सर्कल के बीच में डालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया, फिर यहाँ पर डालेंगे एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया इस राउंड के बीच में डालना है, डबल क्रोशिया बनाना है, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया, पाँच डबल क्रोशिया। ऐसे ही हम लोगों को बारह बार डबल क्रोशिया बना लेना है। छः डबल क्रोशिया, सात डबल क्रोशिया, आठ डबल क्रोशिया, नौ डबल क्रोशिया, दस डबल क्रोशिया, ग्यारह डबल क्रोशिया और ये बारह डबल क्रोशिया। बारह बार डबल क्रोशिया बनाने के बाद फर्स्ट वाला जो चेन है यहाँ पर डालकर इस तरीके से स्लिप स्टिच करते हुए इसको ज्वाइंट कर देंगे तो ये एक सर्कल बन जाएगा। उसके बाद देखिए चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार बार चेन बनाने के बाद दो बार क्रोशिया में फंदा लेंगे और यहाँ पर देखिए चेन के बाद में जो स्पेस है यहाँ पर डालना है और तीर पर क्रोशिया बनाना है। एक तीर, एक बार दो बार फंदा बंद किया, फिर दो बार फंदा बंद करेंगे, फिर दो बार फंदा बंद करेंगे। उसके बाद तीन बार चेन बनाएंगे और फर्स्ट वाले में डालकर इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए ऐसे। फिर दो बार क्रोशिया में फंदा लेंगे, दो बार बंद करेंगे, फिर दो बार बंद करेंगे, फिर दो बार, तीन बार में बंद करना है। एक तिरपर क्रोशिया बनाना है। तिरपर क्रोशिया बनाने के बाद तीन बार चेन बनाकर फर्स्ट वाला जो हम लोगों का लूप है, ये तिरपर क्रोशिया के ऊपर की तरफ क्रोशिया को ऐसे डालेंगे और नीचे से फंदे को खींचकर और ये दोनों फंदे को एक साथ में बंद कर देंगे। देखिए ऐसे, तो ये कॉर्नर इसका बनेगा, डिज़ाइन बनेगा। फिर दो बार क्रोशिया में फंदा लेंगे, सेम जगह पर हम लोगों को चार बार बनाना है ऐसे तिरपर क्रोशिया। तीन चेन बनाएंगे, फिर फर्स्ट वाले में डालकर इसको ज्वाइंट कर देंगे। फिर देखिए यहाँ पर तीन बार बन चुका है, चेन को काउंट करेंगे तो चार, और फिर से एक बार और बना लेंगे। दो बार फंदे को बंद किया, फिर दो बार, फिर दो बार, तीन बार चेन बनाएंगे। तीन चेन बनाने के बाद फर्स्ट वाले में डालकर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट कर लेंगे। जब देखिए चार बार हम लोगों का तिरपर क्रोशिया बनकर तैयार हो जाएगा तो चार चेन बना लेंगे जैसा हम लोगों ने शुरुआत में बनाया था, और यहीं पर डालकर इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट कर लेंगे ऐसे। देखिए तो यहाँ पर ये एक पत्ती कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वाला जो डबल क्रोशिया दिखेगा इसमें ऐसे स्लिप स्टिच बनाएंगे, फिर नेक्स्ट वाले में ऐसे स्लिप स्टिच बनाकर आएंगे। अब दूसरा पत्ती यहाँ पर बनाना है, एक दो तीन चार, चार बार चेन बनाकर यहीं पर डालेंगे, तिरपर क्रोशिया बनाएंगे, तीन बार में फंदे को बंद करेंगे, तीन चेन बनाकर फर्स्ट वाले में डालकर ऐसे फर्स्ट वाले में डालेंगे क्रोशिया को और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो बार क्रोशिया में फंदा लेंगे, फिर तिरपर क्रोशिया बनाएंगे, फिर फर्स्ट वाले में डालेंगे, ऐसे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, फिर से यहीं पर डालेंगे, एक और तिरपर क्रोशिया बनाएंगे, तीन चेन फर्स्ट वाले में डालकर ऐसे बंद कर देना है, एक और तिरपर क्रोशिया। टोटल हम लोगों को चार बार तिरपर क्रोशिया बनाना है, फिर चार चेन बनाकर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट कर देना है। देखिए ऐसे जब चार बार बन गया है, यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, और ये चेन को छोड़ते हुए फिर चार चेन बनाएंगे और फिर से यहीं पर डालेंगे और सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट कर देंगे ऐसे। तो ये दो पत्ती बन चुका है। फिर नेक्स्ट में ऐसे डालकर स्लिप स्टिच बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में डालकर स्लिप स्टिच बनाएंगे, एक चेन को स्किप करेंगे और ये दूसरे वाले में डालेंगे जब, तो फिर पत्ती को रिपीट करेंगे। एक एक बार तिरपर क्रोशिया, तीन चेन, फिर एक सिंगल क्रोशिया। तो ऐसे ही पूरा पत्ती को बना लेना है। जैसे मैंने ये वाला दो बनाया है वैसे ही तीन और बनाकर कंप्लीट कर लेना है। दो बार कर कर फंदे को बंद करना है, तीन चेन बनाकर ऊपर की तरफ सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर देंगे, फिर दो बार क्रोशिया में फंदा लेंगे और तिरपर क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहाँ पर दो दो बार कर कर फंदे को बंद करेंगे, तिरपर क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार चेन बनाकर फर्स्ट वाले में डालेंगे जहाँ से हम लोगों ने शुरुआत किया था, सिंगल क्रोशिया से जॉइंट करेंगे। फिर नेक्स्ट में डालेंगे स्लिप स्टिच, फिर नेक्स्ट में डालेंगे स्लिप स्टिच और यहाँ पर जब दूसरे वाले में आएंगे तो चार चेन बनाकर फिर से पत्ती का शुरुआत करेंगे। एक ट्रिपल क्रोशिया, तीन चेन और फर्स्ट वाले में डालकर सिंगल क्रोशिया। फिर से यहीं पर डालेंगे एक और ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, तीन चेन बनाकर फर्स्ट वाले में डालकर सिंगल क्रोशिया। अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है फ्रेंड्स, पहली बार चैनल को विजिट किया है और अगर आप लोगों को मेरे समझाने का, मेरे सिखाने का तरीका पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। मैं ऐसे ही वीडियोस आप लोगों के लिए लाती रहूँगी और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ मेरे वीडियो को शेयर करना नहीं भूलिएगा। देखिए यहाँ पर चौथा पत्ती भी बनकर तैयार हो चुका है। फिर नेक्स्ट वाले में डालेंगे एक स्लिप स्टिच बनाएंगे, फिर नेक्स्ट वाले में डालेंगे एक स्लिप स्टिच बनाएंगे ऐसे। अब यहाँ पर फाइव वाला पत्ती बनाकर कंप्लीट कर लेंगे और फ्लावर हम लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप लोग चाहें तो इसी पैटर्न में छः पत्ती बना सकते हैं, इससे भी बड़े साइज़ का फ्लावर। मैं पूरा बेबी सेट बना रही हूँ, शूज़ भी बनाऊंगी आने वाली वीडियो में। जैसा मैंने टोपी कैप बनाया है, फ्रॉक बनाया है, वैसे ही सेम मैं शूज़ बनाकर दिखाऊंगी, पैंट भी बनाऊंगी। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर कर अगर रखेंगे तो आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सकेगा और आप, आप लोग भी अपने बेबीज़ के लिए बना सकते हैं इस तरीके का डिज़ाइन। देखिए यहाँ पर चार बार बनाने के बाद फिर चार चेन बनाकर यहाँ जहाँ पर हम लोगों ने शुरुआत किया वहीं पर डालेंगे, सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। अब यहाँ पर देखिए पांच पत्ती कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट में डालेंगे स्लिप स्टिच बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में डालेंगे स्लिप स्टिच बनाकर जहाँ से हम लोगों ने शुरुआत किया था वहीं पर डालकर पीछे की तरफ करते हुए एक चेन लेकर धागे को यहाँ से कट कर लेंगे। यहाँ से देखिए इस तरीके से धागे को कट करेंगे और इसको ऐसे खींचेंगे तो ये नॉट लग जाएगा। उसके बाद जितना एक्स्ट्रा ऊन है उसको देखिए पीछे की तरफ क्रोशिया को ऐसे डालेंगे और इस तरीके से खींचते हुए पीछे की तरफ कर देंगे, उसके बाद कट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये फ्लावर बनकर कंप्लीट हो चुका है। पांच पत्ती वाला फ्लावर बनाया है। यहाँ पर चाहें तो एक पत्ती और आप लोग बना सकते हैं, छः पत्ती वाला फ्लावर बना सकते हैं। मैंने इसे पांच पत्ती वाला फ्लावर रखा है। तो आप लोगों को आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करना नहीं भूलिएगा। मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ और डिज़ाइन के साथ मिलती हूँ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।